ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। भारत के प्रधानमंत्री यानी वज़ीर आज़म को अमेरिकी सदर ने मलेरिया की दवा हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन मांगी नहीं बल्कि धमकी देकर ली। समझ में नहीं आया कि जबकि भारतीय मीडिया वज़ीर आज़म को दुनिया का ताकतवर वज़ीर आज़म बनाने की पूरी कोशिश कर रहा है, पर प्रधानमंत्री के साथ इस तरह का रवैया सोचने पर मजबूर कर देता है। क्या क्या आखिर वाकई आलमी सतह पर हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म का मर्तबा जितना बढ़ाया जाता है इसमें सच्चाई भी है? भारत की मीडिया को वैसे भी गोदी मीडिया या मोदी मीडिया कहा जाता है। सवाल इसलिए भी उठता है कि मोदी को भारत में सबसे ताकतवर नेता माना जाता है, तभी तो अगर थाली और ताली बजाने के लिए कहा जाता है तो सवाल भी पूछे नहीं जाते हैं, बस सड़कों पर छतों पर तालियां थालियां पीटने में लगते हैं। नौ बजकर नौ मिनट पर दिए मोमबत्ती टॉर्च जलाए जाते हैं। खैर सवाल यह नहीं है कि क्या वाकई मोदी अमेरिकी सदर ट्रंप के नज़दीकी हैं या सच्चे दोस्त हैं। भले मोदी ट्रंप को दोस्त मानते होंगे, पर इस बात से यह साबित हुआ है कि ट्रंप कभी भी भारत को धोखा दे सकते हैं। क्या बात है कि दवाओं की मदद मांगने की बजाय अगर ना देते हैं तो भारत पर कार्रवाई की जाएगी। भारत के वजीर सेहत ने अमेरिकी सदर की धमकी का गोल मटोल जवाब देते हुए कहा कि हमारी संस्कृति है कि आधी रोटी भी बांट कर खाते हैं, पर सवाल बांट कर खाने का नहीं है, बल्कि अमेरिका तो बची हुई आधी रोटी भी छीनने का प्रयास कर रहा है। यह और बात है कि इंडियन ड्रग्स मैन्युफैक्चरर एसोसिएशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अशोक मदान कहते हैं कि भारत के पास अपनी आबादी के लिए मुनासिब मिकदार में दवा मौजूद है। हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन दवा दूसरी आलमी जंग के दौरान ईजाद की गई थी। ये दवा मलेरिया के इलाज में इस्तेमाल की जाती है। इसके अलावा इसे जोड़ों के दर्द के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। अमेरिका के जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के लूपस सेंटर के मुताबिक यह दवा नसों और जोड़ों के दर्द को कम करती है। कोविड नाइन्टीन के लिए यह दवा कारगर हो सकती है, ऐसा ट्रंप का कहना है। लिहाजा जरूरत है तो अजीजी से पूछने की बजाय धमकी के लहजे में मांगना क्या जाहिर करता है? क्या मोदी ट्रंप का यही दोस्ताना है? भारत ने तो इसकी जी हुजूरी में कोई कमी नहीं की। ट्रंप के इस्तकबाल के लिए लाखों करोड़ों रुपए खर्च कर दीवार तामीर की ताकि हमारे गरीबी नजर न आए। सैकड़ों हजारों लोगों को सड़कों पर खड़ा कर Namaste Trump करवाया। हर लिहाज से भारत ने ट्रंप को खुश करने की कसरत की, पर इसके बदले में भारत के वजीर आजम को इस कदर जलील करना शायद कोई भी इस मुल्क का शहरी बर्दाश्त नहीं कर सकता। यहाँ देश के विपक्ष से हमेशा सवाल करने वाली मीडिया भी चुप्पी साधे खामोश नजर आई। मरकजी हुकूमत भी इस मामले में घुटने पर नजर आई, जबकि इससे पहले अमरीकी सदर क्लिंटन ने भारत के बारे में सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए थे तो उस वक्त के राष्ट्रपति नारायणन ने इसकी मजम्मत करते हुए कहा कि अमरीकी सदर का बयान अफसोसनाक रहा। कहने का मतलब यह है कि जब कभी भारत के बारे में कहा गया तो उसका जवाब भी दिया गया था, जबकि भारत का डंका पीटने की बात कही जा रही है और डोनाल्ड ट्रंप जो चाहे कहे जाते हैं, यह पहली मर्तबा नहीं है, पर जब भी मौका मिलता है ट्रंप मोदी का मजाक बनाने से भी नहीं चूकते, ऐसा कहा जाता है। जबकि अमरीकी राष्ट्रपति ट्रंप ने फिर एक बार बदले की अपनी धमकी से भारत को अपमानित किया है, तो भारत की इज्जत वकार का तहफ़्फ़ुज़ हमारी जिम्मेदारी है। और वैसे भी हमें अमेरिका से अब तक क्या हासिल हुआ है? भारत पाकिस्तान की बात आती है तो अरबों डॉलर की मदद, आतंकवाद के खिलाफ लड़ने के बहाने पाकिस्तान को मदद की जाती है। भारत के लोग जिन्होंने प्रधानमंत्री मोदी की अपील को मानते हुए जोश जज्बे से ताली बजाई, घंटी बजाई और मोमबत्ती भी जलाई, उन लोगों को भारत के इज्जत वकार की हिफाजत के लिए आगे आना चाहिए और ऐसा करने के इक़्तिदार पजीर मुल्क की क़यादत को यह बात बतानी चाहिए कि वह हमारी अमीर विरासत से भी सबक सीख ले। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।